है दोस्तों, स्वागत है International Iron Man के Episode 05 में। और चलिए शुरू करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए ये एपिसोड की कहानी। और ये एपिसोड में हम लोग देखेंगे जो कि बहुत ही दुखद घटना है। शुरू से ही दुखद घटना होते जा रहा है, लेकिन उसके बाद इसमें स्टोरी में बहुत सारे चेंजेस आने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी कहानी। और ये कहानी Brian Michael Bendis ने बहुत ही अच्छी तरह लिखा है। तो हाँ, बहुत सारा बकबक हो गया, बहुत सारे इंट्रोज हो गए। मैं हमेशा सोचते रहता हूँ इंट्रो में क्या बताऊंगा, लेकिन शुरू करते हैं the funeral for Howard Stark से। और ये शुरू होता है 20 साल पहले की कहानी से अगेन। और वो फ्यूनरल के बाद Tony स्टार्क बहुत ही उदास होकर स्टार्क मैंशन में बैठा था, लेकिन उसको इससे कुछ आने जाने वाला तो नहीं था, लेकिन वो फिर भी हम लोग देख रहे, देख सकते हैं कि वो फिर भी दारू पी के एकदम टल्ली हो गया था और चुपचाप बैठा था। तभी निक फ्यूरी उधर आता है और उससे पूछता है, बच्चे बताओ कुछ। तो Tony स्टार्क बोलता है, हाँ, हेल ऑफ अ फ्यूनरल, कि आप लोग इधर आए, मतलब ये फ्यूनरल एकदम प्रेसिडेंट की तरह फ्यूनरल हुआ, प्रेसिडेंट का जैसा होता है, बड़े ही धूमधाम से बहुत सारे लोग आए, बात किए, और उसके बाद ही आप जैसे स्पाइस आ गए और बहुत सारा पीने लगे, और उसके बाद यही होना है। तो निक फ्यूरी बोलता है, तुम्हारे पिताजी तुमसे बहुत प्यार करते थे। तो Tony स्टार्क उस वही बात सुन के बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा और वो बोलते रहा कि मेरे पिताजी मुझसे प्यार करते थे। <laughs> ये तो बहुत ही फनी जोक है। एक्चुअल में वो सिर्फ कुछ ही चीज़ों से प्यार करते हैं और वो लिस्ट था अपने ही बातों से या फिर अपने ही शब्दों से, और यही था एंड ऑफ लिस्ट। मेरी मम्मी मुझसे बहुत प्यार करती थी, लेकिन एनीवे, तो ये सब छोड़ दो, ये सब जो कुछ भी हुआ था फिर भी। तो निक फ्यूरी उसे समझाता है कि देखो, मैंने तुम्हारे पिताजी के बहुत सारे कुछ डायरीज पढ़े और बहुत सारा कुछ डॉक्यूमेंट्स पढ़े, उससे मुझे पूरा पता चला है कि तुम्हारे लिए उन्होंने कितने सारे सैक्रिफाइसेस किए हैं, तुम, तुम्हें वो बहुत ही चाहते थे। लेकिन टोनी फिर भी मानने को राज़ी नहीं था और यही हो गया, मतलब उसके, उसके पिताजी के लिए जो भी कुछ भी रिस्पेक्ट नहीं था, ऐसा ही हो गया। तो तब निक फ्यूरी ये भी बोलता है, देखो तुम जो पेरेंट और ये ऐसा वाला बोल रहे हो, अत्याचार किया है तुम्हारे ऊपर, वो तो मतलब नॉर्मल, अ, मतलब पापा और बेटे में तो होता ही रहता है। मेरे भी एकदम पिकनिक टाइप के नहीं थे, मेरे पिताजी भी ऐसे ही थे, लेकिन उन्होंने अपने जान खतरे में डाल के दुनिया का आधा दुनिया का सफ़र करके तुम्हारे पास गए थे हाइड्रा से तुम्हें बचाने के लिए, क्योंकि उसके पास उन्हों-, उनके पास पहले से ही खबर आ चुकी थी कि हाइड्रा तुम्हारे ऊपर अटैक करने वाले थे। तो ये सब बोलने के बाद भी निक फ्यूरी, मतलब ये जवान निक फ्यूरी जब देखता है कि Tony स्टार्क के ऊपर कुछ असर नहीं हो रहा है, वो अपने डिसीजन पे ही एकदम खड़ा है, तो वो Tony स्टार्क को बोलता है, चलो पीना है पी लो, आज तो फ्यूनरल है, लेकिन कल से तुम अपने आप को सोच लो क्या करोगे, क्योंकि कल से तुम बहुत बड़े मतलब स्मार्ट मनी के मालिक हो और तुम बहुत अमीर भी बन जाओगे। तो उसके बाद टोनी स्टार्क को सबको बोलता है स्क्रू you guys, मुझे पता नहीं मैं क्या करूँगा। तो हम आ जाते हैं प्रेजेंट पे, जहाँ पे गिलेस्पी कंपाउंड में बहुत कुछ हो रहा है। मैनड्रॉइड्स अभी गिलेस्पी कंपाउंड के ऊपर टोनी स्टार्क को मारने के लिए खड़े हैं, खड़े नहीं हैं एक्चुअली वो उड़ रहे हैं, तो समझ लीजिए, थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए। तो तब टोनी स्टार्क और कैसांड्रा गिलेस्पी के बारे में मतलब बीच में बातें चलता ही जा रहा था। टोनी स्टार्क उस बात को बहुत ही खींच रहा था, पता चल जाएगा बाद में क्यों। एक्चुअल में वो उसे बोल रहा था कि कैसांड्रा क्या तुम्हें एक बार भी मेरी याद नहीं आती थी, या फिर तो कैसांड्रा बोलता है कि नहीं, उसे टोनी स्टार्क के बारे में बहुत सारा याद आती थी, लेकिन हर रोज़ नहीं, ऐसा कुछ ना कुछ। तो टोनी स्टार्क तभी चांस मिलते ही थोड़ी देर बाद, 2-3 मिनट बाद ही बोलता है कि ये मैनड्रॉइड्स ये सच में स्मार्ट है, नाइस टेक है, लेकिन हाँ ये इम्प्रेस किया है मुझे, लेकिन क्लोज्ड कोड सिस्टम्स। हाँ तो कैसांड्रा बोलती है कि हाँ ये अनहैकेबल है, अनट्रेसेबल है। तो तब टोनी स्टार्क बोलता है कम ऑन बच्ची, मैंने गैलेक्सी के एक दूसरे राउंड में कॉर्नर में गया है और मुझे पता है कि कुछ भी अनहैकेबल नहीं है, मैंने इसको ऑलरेडी हैक कर लिया है। और हम लोग देखते हैं वो मैनड्रॉइड्स एक ही दूसरे को गोली मार के गिरा देते हैं, मतलब एक दूसरे के ऊपर अटैक करने लगते हैं, क्योंकि टोनी स्टार्क ने उस मैनड्रॉइड्स को हैक कर लिया था और उसके अंदर जो भी इंसान थे ये मैनड्रॉइड्स उसके मतलब उसके अंडर कंट्रोल नहीं था, ये मैनड्रॉइड्स ऑटोमेटेड कंट्रोल था। और टोनी स्टार्क के हैक करने की वजह से टोनी स्टार्क अभी उन लोगों को जैसे यूज़ करना चाहता है यूज़ कर सकता था, ऐ-, ऐसा ही हो रहा था। तो कैसांड्रा गिलेस्पी तभी गुस्सा होकर टोनी स्टार्क के ऊपर गोली चला देती है और टोनी स्टार्क के जो इनविजिबल आर्मर के ऊपर वो गोली डिफ्लेक्ट होकर गिर जाता है। और टोनी स्टार्क बोलता है कि कम ऑन, ये तो वेस्टेज ऑफ गुड बुलेट्स है। और उस तरफ हम लोग देखते हैं कि पूरे मैनड्रॉइड्स आसमान से मतलब एक दूसरे के साथ फाइट करने के बाद डिस्ट्रॉय होके नीचे गिर रहे थे। और तभी कैसांड्रा टोनी को बास्टर्ड बोल के उधर से भाग जाती है और टोनी स्टार्क बोलता है कि मैं उसके पीछे नहीं जाऊंगा। और तभी हम लोग देखते हैं कि उधर से गाड़ी लेके कैसांड्रा भाग रही है और टोनी स्टार्क बोलता है कि मैं तो उसके पीछे नहीं जाऊंगा, लेकिन उसे तो रोकना ही पड़ेगा। और टोनी स्टार्क तभी फ्राइडे से बात करता है और बोलता है फ्राइडे मेरा एक मदद करोगे? तो फ्राइडे बोलती है मैंने कभी सोचा ही नहीं था कि तुम मुझसे ऐसा पूछोगे। और तभी फ्राइडे समझ जाता है टोनी स्टार्क क्या बोलना चाहता है और इसी तरह फ्राइडे अपने आप को सिस्टम से लगा लेता है और टोनी स्टार्क का जो आर्मर मतलब मैनड्रॉइड्स पहले उससे उसके शरीर से खोल के लाए थे वो आर्मर एक के साथ एक जुड़ जाता है और कैसांड्रा गिलेस्पी के गाड़ी के सामने आ जाता है और कैसांड्रा अपना एक्सेलेरेटर दबा के गाड़ी और भी स्पीड लेने जाता है और तभी वो आर्मर उसकी गाड़ी के बोनेट पे मार गिराता है कैसांड्रा को। कैसांड्रा सामने के विंडशील्ड से तोड़ फोड़ के एकदम निकल के सामने रास्ते पे जाके गिरती है। फिर भी वो गन लेके उसके ऊपर अटैक करने जाती है, लेकिन टोनी स्टार्क तभी बोलता है कैसांड्रा और हम लोग देखते हैं कि शील्ड का फ्लाइंग कैरियर उधर आ चुका है, ऊपर में आसमान में वो लहरा रहा है, लटक रहा है या कुछ भी बोलो, मेरा Hindi थोड़ा सा ख़राब है मुझे पता है। एनीवे तो हाँ जोक मार लिया। तो एनीवे तभी टोनी स्टार्क कैसांड्रा को शील्ड के कस्टडी में ले लेता है और टोनी स्टार्क का और दो तीन आर्मर्स मतलब Iron Man आर्मर्स उधर से शील्ड हेलीकैरियर से निकल के आता है। और तभी हम लोगों को पता चलता है कि टोनी स्टार्क के लिए एना से मतलब बुल्गारिया से दो मैसेज आए हैं और तभी टोनी स्टार्क और एक आर्मर को लेके उसी मैसेज को फॉलो करते हुए बुल्गारिया में उसी ऑर्फनेज में पहुंच जाते हैं। और उसी ऑर्फनेज में पहुंचने के बाद वो एना से बात करने लगता है और एना बोलती है कि इधर उसे एक फ़ाइल मिला है, क्योंकि टोनी स्टार्क जब चला गया था उसके बाद वो इतना फ्रस्ट्रेटेड हो गई थी कि वो टोनी को हेल्प नहीं कर पा रही थी, तो इसीलिए एना फिर से जहाँ पे पुराने फाइल्स थे उधर जाके ढूंढा और ढूंढने के बाद उसे मिला था तीन या दो ऐसे फाइल्स है जिसको मतलब टोटल सीक्वेंशियल फाइल से निकाल लिया गया था, वो उधर नहीं थे। तो वही फाइल्स को फॉलो करते हुए लोकल हॉस्पिटल में जाके एना ने मतलब वो औरत ने दूसरे एक नर्स से पता लगवाया कि दूसरे नर्स के पास एक छिपा हुआ फाइल था जो कि उससे पहले वहाँ पे जो जॉब करती थी उसी हॉस्पिटल में नर्स थी वो रख के गई थी और वो इसको बोलती थी ब्लैक फाइल्स। और इसी फाइल्स में एक्चुअल में वही डेटा था जो कि इधर से किसी बच्चे को लेके गए थे, मतलब कुछ एजेंसी से लोग, और उसी बच्चे के माँ के डिटेल्स का फाइल्स था और वही फाइल्स को ये नर्स अभी एना नाम की इसी औरत के पास दे देती है और एना अभी वो टोनी स्टार्क को दे देता है वही फाइल्स। टोनी स्टार्क को वो फाइल मिलता है और वो बहुत खुश भी होता है और शौक सरप्राइज भी रहता है कि उसके हाथ में अभी आ गया है उसके रियल बायोलॉजिकल मदर और फादर के बारे में डिटेल्स। और तब एना उसको बोलती है कि तुमने मेरी जान कितनी बार बचाया मुझे पता भी नहीं है, तुमने इस दुनिया को कितनी बार बचाया, ये तो सिर्फ छोटा सा चीज़ है, मैं तुम्हारे लिए हेल्प कर रही हूँ। और तब टोनी स्टार्क फ्राइडे से बोलता है, मतलब उसके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, इस ऑर्फनेज को कुछ भी चाहिए हमेशा हमेशा के लिए मेरा सपोर्ट रहेगा, कंप्यूटर्स, क्लोथ्स, क्लीनिंग, एवरीथिंग मेरे सपोर्ट से जाएगा। तब टोनी स्टार्क के पास ये इन्फॉर्मेशन आता है फ्राइडे से कि उसके पास इतना सारा पैसा शायद नहीं है, अभी पैसे का फ्लो थोड़ा सा कम है। तो टोनी स्टार्क बोलता है मुझे परवाह नहीं, कोई भी पेंटिंग है कीमती, कोई भी जो भी चीज़ है वो सब कुछ बेच दो, लेकिन इस ऑर्फनेज को हेल्प मेरी तरफ से आना ही चाहिए। और तब टोनी स्टार्क इतना खुश हो गया था, वो अपना आर्मर उतार लिया और सारे बच्चों से पूछा कौन इस आर्मर में उड़ना चाहेगा। तो एक बच्चा राज़ी हो गया और उसे वो अपना आर्मर पहना दिया और उसे उड़-, उधर उड़ाने के लिए भेज दिया। तो वो बच्चे का फेवरेट सुपर हीरो स्पाइडरमैन था, लेकिन फिर भी Tony Stark उसे बोलता है देखो स्पाइडरमैन बहुत स्टिंक करता है, उसके पास इतना मत जाओ। तो तब एना नाम की वो औरत Tony Stark से बोलती है कि तुम ये फाइल खोलोगे नहीं क्या? तो Tony Stark बोलता है नहीं, एक्चुअल में मैं इतना हड़बड़ाहट में था, मतलब मैं उतना हड़बड़ाहट नहीं करना चाहता था। तो बाद में Tony Stark वो फाइल खोल के देखता है और उसी उधर जो सुराग मिलता है उसी सुराग से वो लंदन पहुंच जाता है। लंदन एक रिकॉर्डिंग स्टूडियो के अंदर जाता है वो, वहाँ पे बहुत ही उम्र में ज़्यादा एक उसके माँ की समान ही होगी ऐसा एज की एक औरत बैठी थी और उसके पास Tony Stark जाता है और वो भी थोड़ा सा सरप्राइज़ हो जाता है और शॉकिंग भी रहता है। तब Tony Stark उसके सामने बैठ के बोलता है क्या आप ही अमांडा आर्मस्ट्रॉन्ग हो? तो वो बताती है कि हाँ हूँ, क्यों, क्या हुआ? तो तब टोनी उसे बोलते हैं कि आपने कुछ साल पहले किसी बच्चे को गिव अप किया था, या फिर मुझे बोलना चाहिए क्या ऐसा कुछ घटना हुआ था, क्योंकि मैं आपसे पहले ही ऐसी बात नहीं बोल सकता हूँ। तो वो औरत Tony Stark के हाथ को अपने हाथ में ले लेती है, शायद उसे भी कुछ पता चल रहा था, कुछ समझ में आ रहा था। तब Tony Stark उनके आंखों में आंखें डाल के बोलता है हाय, और वो औरत तब रोने लगती है। ये सीन बहुत ही अमेजिंग है। और तब Tony Stark उस औरत से बोलती है I am sorry to just walk in here like this, I think I might be your son. और इसी के साथ International Iron Man का Episode 5 ख़त्म होता है। और मैंने ऑलरेडी 6 और 7 पढ़ लिया है, मैं वेट नहीं कर पा रहा था इसीलिए पढ़ लिया है। ये अमेजिंग स्टोरी लाइन है और जिन लोगों को secret origin of Tony Stark के बारे में पता नहीं उन लोगों को तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आप लोगों को अगर ये एपिसोड अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, SHARE कीजिए, SUBSCRIBE कीजिए और हाँ नेक्स्ट एपिसोड के लिए ज़रूर ज़रूर कमेंट कीजिए और वेट कीजिए, नेक्स्ट एपिसोड भी जल्दी आ जाएगा। और इसी के साथ और मैं क्या बोलूँ, नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही सनसनीखेज है, इंटरेस्टिंग है, नेक्स्ट नेक्स्ट एपिसोड भी अच्छा है, आप लोग मिस मत कीजिएगा, ज़रूर देखिएगा। तो अभी के लिए चलिए गुड बाय, गुड नाइट।